सबको जे शुकी नव जीवन का संदेश ये शिर्शक अंतर गत प्रति दिन का इश्वर का जीवनत वशनों को सुनने के लिए समझने के लिए उन वशनों के अनुसाथ जीवन बिताने के शक्ति सामरते क्रपा अनुगरह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हारदिक आज फरवरी के 29 तारिक है एक विशेश दिन है क्योंकि फरवरी के 29 तारिक हर तीसरे साल के बाद छोते साल में यह दिन आता है इसलिए आज का दिन खास दिन है और आज का दिन का संदेश भी बहुत ही खास है इसलिए बाईयों बहनों मैं आप सभी लोगों का स्वागत कर करता हूं इस खास संदेश को सुनने के लिए आज के पहले पार्ट में से एक संदेश हम सभी ग्रहन करें जहां हम सबों के लिए बताया गया है प्रभू सभी मनुश्यों का रधाई और अंतरतम जानता है हमारा दिल और हमारा अंतरतम प्रभू जानता दिल में क्या है मन में क क्या है इन सारी बतों को प्रबू जानता दूसरी बात प्रबू का वजign कहता है मैं हर एक को उसके आचरंग और उसके कर्मों का फल देता हूं यानि कि प्रबू हमारे आचरंग को जानता है हमारे मन को दिल को दिल की भावनाओं को सब को जानता है और हमारे कर्मों को आचरण को जानता है उसके अनुसरा में फल देगा यानि कि कोई इस बात की भूल ना करें कि ईश्वर नहीं जानता है इश्वर सब कुछ जानता मेरे विचार मेरे कर्म और इसके अनुसार फल मिलेगा ये भी कहीं बार लोग सोचते हैं इश्वर दयालु है कोई सजा नहीं मिलीगे नहीं इश्वर जो न्याई है प्रेमी है अन्याई नहीं करता किसी के साथ पक्षपात नहीं करता बेदबाओ नहीं करता भले बुरे दोनों पर सूर्य वगाने वाला वा इश्वर धर्मी अधर्मी दोनों पर पानी बरसाने वाला वा इश्वर किसी के साथ बेदबाओ या पात नहीं करता इसलिए इस बात को जानना समझना उसके अनुसार जिवन बिताना बहुत ही जरूरी है प्रभू के इस वच्छन को हमारे सामने रखते भी जीना बहुत ही जरूरी है कि मुझे जानता है प्रभू मेरे मन मन के विचार दिल की भावना है सब जानता है मेरे आच के दिन में हम देखते हैं अमीर विक्ति और लाजरुस का उधारन आज के सू समचार के द्वारा हमारे सम्मु को रखा गया है अमीर विक्ति ने एक ऐसा आचरन किया कि हर प्रकार के एश के जिंदगी उसने बिथाई कोई कमी नहीं ती काने पीने में रहने में कपड़े पहन हर प्रकार के एश आराम की जिंदगी उसके थी रोजवत दावत उड़ाया करता था लेकिन उसके घर के फाटक के पास लाजरुस नामा के गरीब विक्ति था जिसको खाने के लिए कुछ नहीं था पहनने के लिए कुछ नहीं था हर प्रकार से वो थंगी हालत में था लेकि कि मेरे गर के फाटक के पास इस प्रकार का इनसान पढ़ा रहता है जिसकी घाव कुत्ते आके चाट लेते हैं इतना धेनी है उसके लिए कुछ करूँ कुछ मदद करूँ कुछ कपड़े पहनाऊं उसको कहने के लिए रोटी दूँ पीने के लिए पानी दूँ ऐसे सेवा मैं करूँ उसने कभी नहीं सोचा बलही हो उसने हर दिन दावत उड़ाई लेकिन इस गरीब विक्ति की वोर दियान नहीं दिया जिस वज़े से उसको बहुत बड़ी सजा बोगनी पड़ती है और इस उदारन के दौरा हमें बहुत कुछ हमें सीखने की आवश्यकता है अगले विश्य है आज के दिन में हम सुबों के लिए मनन चिंतन करने के लिए जिन्दा रहते हुए इस अमीर विक्ति ने संभावता कभी स्वर्ग की वोर आंकें उटा के नहीं देखी जिन्दा रहते हुए इस दर्ती पर रहते हुए हो सकता उस विक्ति ने अपने वहिबाव को अपने सुख सम्रद्धी को, अपने महमाया को, अपने आडंबर को, अपने पैसे को, अपने जमीन जायजात को, अपने आश अराम को देखा लेकिन उस वक्त उसने स्वर्ग की और आंकें उपर उठा कर उस इश्वर की उपासना नहीं की अरादना नहीं की इस्तुति नहीं की धन्यवाद नहीं दिया इश्वर को याद नहीं किया जिस वज़े से उसको नरक जाना पड़ा और नरक जाने के बाद वह विक्ति वे लोगों को देखता है जैसे लाजरुस जो उसकी गर के फाटक के पास पड़ा हुआ करता था वो भी मर गया था और वो स्वर्ग पहुँच गया था पिता इबरहिम के गोद में वो बहटा हुआ देखता है और यह देखकर उसको तकलीफ होती है दुनिया में रहते वे मैं आश अरम जरूर किये लेकिन अब मैं उसकी सजा के रूप में इस नरक में यांतरनाए सहरा हूँ कस्ट पीडा सहरा हूँ और उस बात को अनुबो करते हुए वो लाजरुस को जब देखता है लाजरुस सुक बोगते हुए देखता है उसको उसकी तकलीफ बढ़ जाती है और इस प्रकार से जब उसकी तकलीफ बढ़ जाती है उस वक्त वो प्राटना करने लग जाता संबवता उसने जीवन में इस दर्ती पर रहते है वक्त प्राटना नहीं की इश्वर को याद नहीं किया इश्वर के नियम कानुन खायदों पर उसने ध्यान नहीं दिया अब वो प्रारतना करने लगता क्योंकि वो तकलीफ में हैं अब वो प्रारतना करते हुए पिता इबराहिम से कहता है पिता इबराहिम लाजरुस को वहां से बेज दीजे ताकि वो अपना उंगली का सिरा पानी में बिगो कर मेरी जीव को ठंड़क पहुंचाएं क्योंकि मैं यहा वलिदाहन में जाने का समय था, वचन पढ़ने का समय था, पशताब करने का समय था, एक अच्छा जवन बिथाने का, प्रयास करने का समय था, उसको उसने सदर बोयक नहीं किया, अब सब कुछ खराब हुआ, नरक पहुंच गया, अब वो प्रार्तना करता, लेकिन इस वक्त क उसके प्रार्तना के सुनवाई नहीं होती अन्सुना रह के लिए प्रारतना करने लगता है क्योंकि उसने देखा कि मेरे जैसे मेरे भाई भी इस नरक में ना आ जाएं इश्वर से बोलता है अपने भाईयों के पास उनको बेच दीजिए स्वर्ग से किसी को ताकि वो समझ जाएं यानि कि इनसान जब ठोकर काता है गिरता है परेशा होता है दुकी होता है तब जाके एसास करता कि प्रारतना कितना जरूरी है स्वर्ग की और आंके उटा कर उस इश्वर के अरादना करना जरूरी है उससे दया की याचना कितना जरूरी है उसके बताएवे मार्क पर चलना कितना जरूरी है इनसान को तब एसास आता है जिस आज के सू समचार में से अमीर विक्ति को हुआ लेकिन उस वक्त बहुत लेट हो जाते हैं इसलिए भाईयो बहनों हम सभी उस वक्त तक इंतजार ना करें उस अमीर विक्ति की बांती बलकि हर दिन हमारे अंतिमिशन हो सकता है क्योंकि अगले दस मिनट के बाद हम यहां पर हैं दर्ती पर नहीं है इसका कोई गैरेंटी नहीं है कल हम यहां पर हैं यह नहीं है कोई गैरेंटी नहीं इसलिए आज का दिन हमें दिया गया है प्रभू ने आज के दिन में हम अपने जीवन को कैसे सही कर सकते हैं हमारे सोच विचार कारियों को कैसे प्रुबू के वच्चनूं के अनुसार जी सकते हैं इस बात पर हम विचार करें और गंबेर्ता से उस प्रुबू से प्राटत ना करें ताकि हम कभी भी जिंदकी के किसी भी मोड में हम गुमरा ना हो जाएं पत ब्रस्ट ना हो जाएं बलकि प्रभु के बताय हुए मार्ग पर हम सभी चल सकें अगर ऐसा करेंगे निश्चत रूप से हम स्वर गया सुक बोग पाएंगे अन्यता स्वर गया सुक से वंचित हो सकते हैं उस अमीर विक्ति की बांते जिसने इस दर्ती पर रहते हुए किसी प्रकार से द्यान नहीं दिया उस इश्वर की वोर प्रारतना के लिए संसकार के लिए जिसके वज़े से उसकर नरक जाना पड़ा इस संदेश के साथ प्रभु हम सबों को सतर्क करता है साउधान करता है हम उस अमीर विक्ति की बांते लापरवा का गहर जिमधा जिवन हम ना जीएं बलकि एक जिमधार विक्ति बने अनुशासित रहें डिसिप्लिन रहें और इश्वर को प्रतमस्तान अपने जीवन में दें प्राटना के लिए संसकारों को गरहन करें पवित्रता की सादना करें और सुन्दर जीवन बिताते वें स्वर्ग राज्य का सुक बोगने वाले हम सभी बन सके हमारे लापरवाय के लिए हमारे उदाहसिंता के लिए आलस सिपन के लिए हम प्रभू से माफी मांगें ताकि हम हर एक पल पल का जिंदगी जो प्रभू ने हमें दी हैं उसको हम लोग गंबीर तास लें गंबीर जीवन जीते हुए प्रभू की महिमा देख पाएं प्रभू की महिमा कर पाएं आए हम सभी प्रारतना करें सरु शक्तिमान पिता परमेश्वर धन्यवाद देते हैं आज के दिन के लिए आज के वचनों के द्वारा हम सबों से बातें करने के लिए वचनों के द्वारा हम सबों को अन्यवाद देते हैं और इस संदेश के अनुरूप और वच्छन के अनुरूप जीवन बिताने की शक्ति सामर्ते मांगते हैं प्रभू हम से भी दुर्भल है कमी कमजोर से बढ़े भी लोग है अपने आत्मा की बल से हिम्मत से साहा से हम सबों को भर दे जिससे की प्रभू आपके दरस्ट में जब उचित है अच्छा है नेक है उस जीमन को जीते विए आपके नाम की महिमा कर पाएं दुआ करते हैं उद्धार करता ये सुमसी के नाम से आमेन